Realme ने अपनी नाए सीरीज में दो और नए स्मार्टफोन लौंच कर दिये है Realme 9 5G और Realme 9 5G SE और इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ Realme 9 5G स्मार्टफोन के बारे में इसे smartphone related सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दे दूँगा, इसकी price क्या राखी गई, इंडियन मार्केट में इसमें आपको क्या क्या स्पेचिफिकेशन मिल जाते हैं, इस smartphone को आपको purchase करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, सारी detail आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, त इसमें आपको 6.5 इंचिस की full HD plus LCD display मिल जाती है, जिसमें आपको 90 एच के refresh rate देखनों मिलता है, 90.5% के इसमें आपको screen to body ratio मिल जाता है, परफॉमेंस की अगर बात की जाए तो इस smartphone में आपको performance के लिए processor मिलता है, OCTACOR का VDIATIC Dimensity 810 के इसमें आपको processor मिल जाता है, जिसमें आपको 6 nanometer fabrication technology वाला processor मिल जाती है, और इसमें आपको 2.4 GHz की clock speed मिल जाती है, और इसकी अगर मैं N22 score की बात करूं, तो इसमें आपको 387,076 points के इसमें आपको N22 score देखनों मिलेगा, और साथ ही इसमें आपको 5 GB की virtual RAM मिल जाती है, जो कि इस smartphone में performance को और बहतरीर बनाने के ल camera setup मिल जाता है, जिसमें आपको 48,2,2 megapixel के 3 camera मिलेंगे, 48 megapixel के इसमें आपको primary camera मिलता है, 2 megapixel के इसमें आपको black and white वाला portrait camera मिल जाता है, और 2 megapixel के इसमें आपको 1 micro camera मिलता है, अगर मैं इसके front camera की बात करूं, तो इसमें आपको 16 megapixel का front camera मिलेगा, और बात कर लेते हैं इसकी रियल्म नाइन 5G स्मार्टफून के स्पेशिफिकेशन रखे लोcream Daim और इसील स्टार्ट होने वाली फॉर्टीन मार्च से और 14 मार्च के बाद मैं पता नहीं इसकी प्रैस क्या होंगी?